जया जन्गम सर lets मंगल सूत का मंगल सूत का ये एपिसोर चल रहा है महा मंगल सूत मंगल होता है कल्यान बैटर मेंट अ différentes к्षा या जो किसी का अच्छा हो जाए कल्यान हो जाए, बड़िया हो जाए उसके लिए उसको मंगल बोलते है मंगल का दिन भी इसने बोला जाता है यानि कल्यानकारी दिन सारी दिन वैसे कल्यानकारी होते हैं मनगल का मतलब है कल्यानकारी special दिन इस मंगल सूत में जो 38 सूत है या 38 बातें बताई गई हैं जो 38 तरीके से चीजे अगर आप जीवन में अप्लाई करेंगे, उनको मानेंगे, उनको सीखेंगे, उनको जीवन में अभ्यास में लेके आएंगे, प्रैक्टिस में लाएंगे, वहवार में और बरताब में लाएंगे, तो आपका अवश्य ही मंगल होगा, इसकी गारंटी है, अवश्य ही कल्यान होगा, इसकी गारंटी यह मंगल सुते बाद में था ही कि लोगों ने अपनी याददास के लिए 1919 सुत्तों की यानि मंगल जो मनी हैं या रतन हैं उनकी एक माला में परोगे गले में डालना या हाथ में बांधना या कमरें बांधना इस तरह से भी काम सुरू कर दिया बाद में मानेता में सिर्फ मंगल का सुत्र का एक माला सी रह गई और बाकी जो मंगल के गुण थे जो उसका सही स्तमाल था जो उसको जीवन में अप्लाई करना था वो खतम हो गया और बाद के दिनों में तो सिर्फ महिलाओं के लिए एक बाद्यकारी आइटम रह गया गुलाम बनाने का सिलेम बनाने का आइटम रह गया कि आपको ये पहनना है ये आपके पती की जीवन की लंबी आयू बढाता है एक धागा या एक कोई माला किसी पती के जीवन की लंबी उमर कैसे बढा सकती है किसी का जीवन कैसे बढा सकती है ये एक बहुत हसने वाली बात है मगर अगर उन 38 बातों को माना जाए तो वो जीवन बढा सकती है परिवार का, बच्चों का, औरत का, स्वयम का, घर का, मोहले का, पुरे देश का, इसकी गारंटी होती है क्योंकि ये सभी लोग समझते हैं और जानते हैं तो इसमें जो आगे का सूत है वो इस परकार से है बाहू सक्चंच सिपंच गिनियों चे सू सिखितो सुभासिता चे या वाचा एतन्ग मंगल मुत्तमन बाहू सक्चंच सिपंच बाहु सचंच का मतलब है बाहु सचंग चै बाहु सचंग चै बाहु सचंग बाहु सचंग जो बोलते हैं पाली भासा में इसका मतलब है विद्वान यानि कि जानकार और चै माने और चुकि सूत्र लगातार आगे पड़ रहा है तो और और करके आगे पड़ेगा यानि कि एक मंगर सूत्र है जो सात्मा है वो ये कहता है कि आपको विद्वान होना है विद्वान का मतलब पुरानी भासा में क्या होता है पुरानी भासा में जो पुराने समय में बुद्ध के समय में या बुद्ध से पहले के समय में कोई कॉलिज, कोई स्कूल, कोई डिग्री तो होती नहीं थी या तो छोटे-मोटे कहीं किसी को जानकारी है जैसे जानकारी किसी को हो गई आज के समय में जैसे कॉलिज के अंदर किताब इंपलाई जाती है मगर इसके अलाबा जो घर में मावाब जानकारी देते हैं वो भी जानकारी है जो मोहले में कोई परवसी जानकारी देते हैं वो भी जानकारी है जो जीवन की उपयोगी सही तरीके से जीने का ग्यान है उसको धर्ण करना है उसको सीखना है और अधिक से अधिक सीखना है इसको विद्वान बुला करते थे और और भी अगर भासा में गुड में जाएं तो विद्वान का मतलद हुता था कि उस विद्या को उसको धर्ण करेगा उस ग्यान को धर्ण करेगा जो पापकर्म से रहित होगा नहीं अदन दाना हो यानि कि बिना किसी दान की वस्तु को लेने का कोई अधिकार ऐसा हो तो इस तरह कि ग्यान को अधिक से अधिकर मजबूत करना है एकटा करना है ये गुन उसके अंदर होना चाहिए ऐसा नहीं है कि चोरी करने के ग्यान को बहुत सीख ले या डखेती करने के ग्यान को बहुत सीख ले या दुकान पे कम तोलने के ग्यान को कैदे के मुझे बड़ी विद्धा आती है या जो आज की डेट में जो कारोबार होता है जो सेंसक्स होता है या जो शेर बारकिट में होता है वहाँ चोरी चकारी करें सरकार का बहुत ज़्यादा शेयर का पैसा चुराए या अनकम टेक्स चुराए या सेल टेक्स चुराए उसको बहुत बड़ी विद्वता कह दे या कोई सरकारी अफ्तर ऐसा बने जो बहुत ज़्यादा रिस्वत ले कह दे बड़ा विद्वान है बड़ा कारगार है बड़ा ट्रवाजिया शीखनी है यह है महामंगे सूत का सात्वा सूत आगे कहता है सिप पंच सिप पंच का मतलब है सिप बने हो गया शिल्प सीखनी चाहिए आठ चाहिए क्राफ्ट सीखनी चाहिए तो सिल्प क्या है, सिल्प है जो क्योंकि उस समय जो इंडस्टी होती थी वो बहुत छोटी छोटी इंडस्टी होती थी ऐसी इंडस्टी होती थी जैसे एक लकडी को छीलने का काम करता है तो लकड़ी को छीलके क्या बनाता है? बैल गारी बनाता है, चोखट बनाता है, दरवाजे बनाता है, खिलिकी बनाता है, या बच्चों के खिलाउने बनाता है, या कोई खेत में उप्योकी चीज बनाता है, या कोई रथ बनाता है, इस तरह की चीजें लकड़ी को छीलके ब तो तामे का कोई बर्तर बना दिया या तामे का कोई सिक्का बना दिया या तामे की कोई चीज बना दी इस तरह से सिल्फ हो गया या जो बास है बास की बहुतारी टोकरी बना दी या बास की बहुतारी चीज़ें बना दी कुर्सी बना दी मेज बना दी बैठने गे तो बास की सिल्फ हो गई या ये घास की सिल्फ है, घास से बड़ी रस्यों का जाल बना दिया, जाल की जुला बना दिया, जाल की जुला बना दिया, इस तरह की सिल्फ हो गई मसक उसको बोलते थे कि जैसे पूरा एक बड़ा जानवर है और वो मर गया तो उसकी खाल को इस तरह से निकालते थे कि वो खाल नुक्सान ना ओर उसको एक तरफ से छिलके और उसके इंदर पाणी भरके लाया करते थे दूर तूर से और यह पानी को लोग तो ये बात बड़े बेकार सी है कि लैदर में भरा हुआ पानी नहीं पिते थे बहुत लोगों ने लैदर में भरा हुआ पानी पिया है और पुराने समय में और खास्तोर से जहां रेगिस्तान या राइस्तान या गर्मी है वहां तो सब जिगे ही पानी का ही थैला होता था प उसमें चमड़ी की बोतल में पानी रखके पीना अच्छा और बढ़िया माना जाता था, क्योंकि पानी खराब नहीं होता था उसके अंदर, तो इस तरह का सिल्फ हो गया, या और सिल्फ हो गया जैसे और तो कि सिंगार का सामान है, या माला हैं, या फूल हैं, इस तरह का सामान है, या कपड़े बनाने का सिल्फ है, या चपड़े बनाने का सिल्फ है, या कपड़ों को सिलने का, हाथ से सिलने का सिल्फ है, ये छोटे-छोटे सिल्फ के काम होते थे, और उस समय तक सोना भी आ गया था, तो सोने का भी कोई ना कोई आइटम बनाने का सोने का सिल्प हो गया था तो यह सारे सिल्प है तो यानि के सिल्प भी सीखना चाहिए आज के समय तो सिल्प बहुत ज़्यादा है इंडेस्ट्री बहुत ज़्यादा है हजारों तरह के काम सिल्प में आ गए है तो वेक्टी को सिल्प सीखना चाहिए, काम सीखना चाहिए, काम सीखने से उसकी तरक्की होगी और उसका जीवन आगे बढ़ेगा यह है महा मंगल सुत में मंगल कारी जो आइटम है आइटम नमबर आठ आगे कहता है सू भासिता चे या वाचा सू भासिता चे या वाचा सू भासिता भासन करता है कोई जैसे मैं बोल रहा हूँ तो इसको भासन बोलते हैं तो भासन माने भास्ति यानि कि जो भास्ता है बोलता है इसको संस्कारिट भासा में भाशन बोलते हैं पाली में भासन है भासा बोलते हैं संस्कारिट भासा में भाशा बोलते हैं शेपाली में नहीं होता इसलिए भासा या भास्ती तो सू भास्ती जहां सू लग जाए इसका मतलब है अच्छा बहुत लाबदायक और बहुत अच्छा बोलना चाहिए सू भासिता चे या वाचा यानि चे माने और वा माने या वाचा माने वारतलाब यानि बात जो करते हैं यानि कि वारतलाब के अंदर जो वो होना चाहिए बहुत मधुर और मीठा होना चाहिए ये उसके अंदर एक मंगल कारी गुण होना चाहिए जो यहां गुण नंबर 9 है अगर वो मीठा नहीं बोलेगा तो किसी आदमी के मन में उसकी पिर्टी रेस्पेक्ट नहीं आएगी प्यार नहीं आएगा वो उसका हिटेशी नहीं बनेगा क्योंकि कड़वा अगर आप बोलेंगे तो इसका मतलब आपका मन कड़वा है आप अंदर से कड़वे हैं और अगर आप कड़वे हैं तो कड़वे आदमी से कौन बात करना चाहेगा कड़वी चीज कौन खाना चाहेता है इसलिए जब आप मीठा बोलेंगे तो सामने वाले को एक इंप्रेसन जाता है कि ये व्यक्ति या ये महिला बहुत अच्छी है चाहे भले ही वो आपका काम करे ना करे आपका क्या जा रहा है तो इसलिए आप मीठा बोलेंगे तो आप लाबदाय करेंगे आपका परिवाल लाबदाय करेगा तो मीठा वहां तक बोलिए जहां तक लाबदायक है कैई बार बच्चे को आपको कटूता से बोलते हैं बहुत ज़्यादा कटूता से बोलते हैं तो कटूता होने चाहिए कटूता नहीं होने चाहिए क्योंकि बच्चे अगर किसी बात को नहीं समझ रहा है और मीठा बोलने से वो उसको liberty ले रहा है आजादी ले रहा है और वो समझता है कि मीठा बोला मुझे क्या कहा है तो आपको जोर से बोलना चाहिए मगर कटूता से नहीं कटूता से जोर से तो बोलें मगर मन के अंदर मेल ना लाएं यानि कि सामने वाले को क्योंकि आपका परिवार है आपका बच्चा है आपको ठीक भी करना है मगर सामने जब आप बोलते हैं किसी से जाते हैं तो हम ऐसा मदुरी बोलने हैं हम ऐसा फायदा होता है यह है महा मंगल उत्तम सूत का नौवभाग साथ आठ नो आरिसम विने के नियम वो होते हैं जो दुनिया के लिए बहुत अच्छे होते हैं और आपके जीवन के लिए हमेसा लापकारी होते हैं यानि rule of conduct आपके behavior के नियम आपके वैवार के नियम जो हमेसा आपके वैवार को ये बताते हैं कि ये वैवार अभी अच्छा हो रहा है या नहीं जब भी आप विने के नियम तोड़ेंगे इसका मतलब है कि आपका वैवार ठीक नहीं है और सू सिख्षितों का मतलब है जवचार नहीं करते जो हत्या नहीं नहीं करते जो जूट नहीं बोलते और जो शराव नहीं पीते जो पांच लोग इस काम ये नहीं करते थे उनको सिख्ष बोला जाता था और जो अच्छी तरह से इस काम को नहीं करते हैं और औरों को भी सिखाते हैं उनको सू सिख्षित आपके मोहले के लिए आपके पडोश के लिए आपके राज्य के लिए और आपके देश और दुनिया के लिए ठीक हैं तो यह है जो नियम है यहां 7, 8, 9, 10, 11, पूरे के पूरे नियम यहां यह बताएगे हैं जो महा मंगल सूत में जो चौथा सूत है उसके इसाब से आता है एतंग मंगल मुत्तमंग यह मंगल में उत्तम है यानि मंगलों में यह उत्तम है यह है महा मंगल मुत्तमंग या महा मंगल सूत धन्यवाद आपने मंगल सूत का नाम सुना होगा बड़ी-बड़ी इमोशनल पिच्चर आती है मंगल सूत के उपर इस तरही अपनी जान देने को त्यार होती है मगर जब विलिन यानि जो खलनायक होता है अगर वो मंगल सूत पर हाट डाले तो हीरों को गुसा जाता है जो महिला है वो आग बगुला हो जाती है उसमें सक्ती आ जाती है मेरा मंगल सूत छीना तो समझो मेरे पती के प्रान छीन दिये ऐसी महिमा मंडित करके मंगल सूत की डालते हैं ताकि मंगल सूत रुबिके और ब्यापार चले क्योंकि मंगल सुत में जो मनके होते हैं यानि कि जो मणी होती हैं काले काले मोती होते हैं वो भी तुलते हैं सोने के साथ में उनका पैसा लगता है तो उसमें अच्छी कमाई ज़्यादा होती है मंगल सुत्र बेसीकली एक गले में पहने का ऐसा एक अभुशन है एक ऐसा विभुशन है जिसमें काले मन के लगे होते हैं और ट्रेडिशनली तो पीले धागा होना चाहिए अभी सोने में भी वो आता है मैंने बहुत चाना मगर मंगल सुत्र के वारे में आपको इसे ज़्यादा जानकारी कोई देगा नहीं बेसिकली मंगल सुत्र जो है वो पुर्सों के और महिलाओं के यानि के जो नर हैं और नारी हैं दौनों के ही पहनने की चीज़ है बच्चे भी पहन सकते हैं बूड़े भी पहन सकते हैं सब ही पहन सकते हैं बोला जाता है पाली में इसको सुत बोलते हैं यानि कि ऐसे वचन ऐसी बात जो आपका कल्यान करे और अगर महा लगा दे पहले तो महा मंगल सुत हो जाता है यानि कि बड़े कल्यान करने वाले अच्छा करने वाले सुत इन सुत को ये सुत लोगों का कल्यान करते थे बुद् बंद कर दिया इसलिए पुरसों ने इसकी महिमा खत्र कर दी और महिला को जबर जस्ती दिया गया कि तुम्हें ये मंगल सूत्र मानने पड़ेंगे तुम्हें याद रहे इसलिए तुम्हारे गले में ये उननिस उननिस मनकों की माला यानि कि उननिस मोती इधर हैं मड़ी इधर हैं और उननिस मड़ी इधर हैं काले रंग की काले मतलब काले लोग होते थे इसमें काले हैं और पीले धागे का मतलब है क्योंकि बुद्ध का जो रंग मानते हैं वो भगवा कलर को पीले रंग भी को 38 मनकों को आप गले में डाल लीजिए और बीच में एक धम चक डाल लीजिए जो बाद में आया तो आपको याद रहेगा कि यह धम की बात हैं कल्यान की बात हैं यह उसका पिर्तीक बना जब लोगों ने उन बातों पर चलना छोड़ दिया तो खाली टैडिशन रह गया पर खतम हो गया और बाद में व्यापार में बदल गया जितना जिसको बड़ा मंगरसूत जो ले सकता है सुनार जो थे जो सुनकार थे उनके मजे आ गए वो वहाँ अपना धंदा करने लगे और उसके हसाब से मंगरसूत दिखने लगे फिर ट्रेडिशन बन गया और फिर मंग आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में किताब में चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तमाल करना चाहिए तो आपको लिबर्टी है आपक चला सकते हैं, इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिलकुल भी जरूत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सब का है, हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है, उन्ही की बात को सलभासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट हैस पे, कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूझी आपकी है, धन्यवाद पुद्धम्सरिलं नच्छामीः धम्मंसरिलं नच्छामीः धन्गंसरिलं